संकर जी पारवती जी से कहते हैं कमला नने अब मैं अस्टोत्तर सत नाम का बढ़न करता हूँ सुनो जिसके परसाद पाठ या स्रवन मात्र से परम साध्वी भगवती दुर्गा परसन्न हो जाती हैं ओम दुर्गा सती साध्वी भव परिता भवानी भव मोचनी आर्या दुर्गा जया आध्या त्रिनेत्रा सुलधारिनी पिनाकधारिनी चित्रा चंद घंटा महातपह मनह बुद्धि अहंकारा चित्त रूपा चिताचिति सरोमंत्रमय सत्ता सत्यानंद सरूपिनी अनन्ता भाविनी भाव्या भव्या औभव्या सदागति सासांभी देमाता चिंता रतन प्रिया सरव बिद्या दक्ष कन्या दक्ष यग्य विनासनी अपड़ना अनेक वड़ना पाटला पाटला वति पट्टारं पड़ी धाना कल मंजरे रंजिनी ओमे विक्रमा कुरूरा कुरूर सुन्दरी सुन्दरी, सुरसुन्दरी, वनदुर्गा, मातंगी, मातंगमुनी पूजिता, ब्राम्ही, महेश्वरी, एंदरी, कौमारी, बैस्नवी, चामुंदा, वराही, लक्षमी, पुर्शाकृति, बिमला, उतकर्सनी, ज्याना, कित्क्रिया, नित्या, बुद्धिदा, बहुला, ब सुर्विनासा, सर्वदानव घातिनी, सर्व सस्त्रमई, सत्या, सर्वास्त्रधारीनी, अनेक सस्त्रहस्ता, अनेक आस्त्रधारनी, कौमारी, एक कन्या, कैसोरी, यूती, यति, अपोड़ा-पोड़ा, ब्रिधमाता, बलप्रदा, महोदरी, मुक्त केसी, घोर रूपा, महा प्रति दिन दुर्गा जी के इस अस्टोत्तर सत नाम का पाठ करता है उसके लिए तीनों लोकों में कुछ भी और साध्य नहीं है वह ब्यक्ति धन धान्ने पुत्र इस्त्री घोडा हाथी धर्म आधी चार पुरसार्थ और अंत में सनातन मुक्ति को प्राप्त करता है कुमारी का पुजन और देवी सुरिस्वरी का ध्यान करके पराभक्ति के साथ उनका पुजन करें फिर अस्टोतर सत नाम का पाठ आरंब करें देवी जो ऐसा करता है उसे सब स्रेष्ट देपताउं से भी सिध्धी प्राप्त होती है राजा उसके दास हो जाते हैं वह राजे लक्ष्मी प्राप्त कर लेता है गोरोचन, लक्षा, कुंकुम, सिंदूर, कपूर, घी, अत्वादूद, चीनी, मधूर, इन बस्तूओं को एकत्र करके इन से बिधी पुर्वक यंत्र लिखकर जो बिधी पुर्वक पुरूसदा उसको धारन करता है वह सिब तुल्ल मुख चुरूप हो जाता है और भौमवती अवश्या आधी रात में जब चंद्रमासत विसान चत्र में हो उसमें इस इस्तूद को लिखकर जो इसका पाठ करता है वह संपतिस साली हो जाता है हर हर महादेव बोलो अमबे मात की जै